तो आईए जानते हैं इस नई थियोरी और बर्मुटा ट्राइंगल से जुड़ी अने थियोरियों के बारे में डीटेल में बर्मुटा ट्राइंगल अधिकारिक तौर पर चिन्नित कोई इलाका नहीं है दुनिया के किसी नक्षे में भी बर्मूटा ट्राइंगल को नहीं दिखाए गया है ये एक काल्बनिक ट्राइंगल यानि तिकोना इलाका है जिसके एक कोने पर मियामी यानि की फलोरिडा में दूसरे पर सैंजोआन यानि की पुएटो रिको में और तीसरे कोने पर बर्मुडा है ये करीब 4,4,000 मील इलाके में फैला हुआ है आपको बता दें पिछले 100 साल में दरजनों जहाज और विमान गायब होने के कारण इसको शेतानी ट्राइंगल भी कहा जाता है पहली बार 1872 में यहां सिर्द मेरी नाम का जहाज गायब हुआ था जिसका कोई पता नहीं चला उसके बाद सबसे भैंकर हादसा 5 दिसमबर 1945 को हुआ था जब 5 बार TPS, वम, वर्शक, विमान, फ्राइट 19 लापता हो गए थे इन 5 विवानों पर अमेरीकी नौसेना के 14 पाइलिट एक प्रशिक्षन अब्यास के ले गए थे उनका कंट्रोल रूम से संपर्ग तूट गया और कुछ नहीं पता चला बाद में उसकी खोज के लिए एक प्लेन भेजा गया तो उसका भी पता नहीं चला बर्मुड ट्राइंगल के बारे में दुनिया को उस समय पता चला जब 16 सितंबर 1950 को अमेरीका के एक अख़बार ने इसके बारे में च्छापा उसके दो साल बारे एक पत्रका में एक लेक छपा था जिसमें फ्लाइट 19 के लापता होने का जिक्र था तब से बर्मुड ट्राइंगल की पहली सुलजने की कोशिश शुरू हो गई 1918 में अमेरीकी नौसेना का जहाज USS Cyclops भी गायब हो गया था यह जहाज प्रथम वेश्वयोद के दोरान अमेरीकी बेड़े को इंदन की सप्लाइग करता था जहाज में 309 लोग सावार थे जहाज को बाल्टिमोर पहुँचना था लेकिन कभी नहीं पहुँचा इसके दो और साथी जहाज 1941 में इसी रूट पर गायब हो गई कोलबन्स का जहाज 1492 में बर्मूर ट्राइंगल की तरफ गया था उनने बताया कि एक रात समुधर में बहानक जवला टकराई और कुछ हफते बाद अजीब सी प्रकाश नज़र आए उनके कमपस में काम बंद कर दिया गया था इस इलाके में बर्मूर ट्राइंगल का नाम 1964 में मिला अमेर की लेखक विंसेन गेरिज ने मैगजीन आरगोजी के फरवरी 1964 संसकरन के लिए कवर आर्टिकल में इस टर्म का इस्तेमाल किया तब से व्याबक विमाने पर इस इलाके के लिए बर्मूर ट्राइंगल टम कर इस्तेमाल होने लगा बर्मूर ट्राइंगल को लेकर कई थियोरियां है किसी का कहना है कि यह शैतानी ताकते रहती है तो कोई हेग्जगनल वादलों की थियोरी देता है एलियन थियोरी कुछ लेखोंकों का कहना है कि इस इलाके में जहाज और विमाने को गायब होने के लिए UFO जिम्मेदार है उनका मानना है कि एलियन्स इस इस इलाके को प्रिथवी से अपने ग्रह पर आने जाने के लिए इस्तिमाल करते हैं जब कोई इनसान जहाज या विमान इस इलाके में पहुँचता है तो वो इसे रिसर्च के लिए अपने कबजे में ले लेते हैं गुमशुदा अट्लांटिस शहर कुछ थियोरिस्ट का मानना है कि कभी इस ट्राइंगल के नीचे अट्लांटिस नाम का एक शहर बसा हुआ था उस शहर को जिस रहसे में क्रिस्टल से उर्चा की आप पूर्ती होती थी वो अभी भी समुद्र की पैंदी में हैं जिससे उर्चा की भेंकर तरंगे निकलती हैं जब जहाज रविमान इन तरंगों की चपेट में आते हैं तो तबाह हो जाते हैं विशालकाई पिरामिट कुछ लोग का कहना है कि ट्राइंगल वाले इलाके में समुद्र के नीचे एक विशालकाई पिरामिट है जिससे टकरा कर जहाज रविमान तबाह हो जाते हैं अफरीकी गुलामों की आत्मा एक थियरी ये भी है कि ट्राइंगल उन गुलामों की आत्मा से बना है जिनको सी कैप्टेंज ने अपनी यात्रा के दोरा यहां फेग दिया था डॉक्टर कैनीथ मैकॉल ने अपनी पुस्ताग हीलिंग दा हॉंटेड में लिखा है कि इसका तरना के लाखे में भूती आवाजे सुनी जा सकती है सरकारी परेक्षन एक थोरी ये भी है कि अमेरकी नौसेना का अटलांटिक अंडरसी टेस्ट एंड इवेलिएशन सेंटर रहसे में बर्मूडर ट्राइंगल में इस्तित है इसका इस्तिमल पंटुबी, हत्यारो, सोनार, गुप्त, परियोजना और एलियन संबने टेक्नॉलजी की जाच के लिए किया जाता है कुछ लोगों का कहना है कि इसी कारण यहां से जहाज गायब कर दिये जाते हैं शक्तिशाली समुधरी टूफान अटलांटिक महसाकर में शक्तिशाली समुधरी टूफान आते रहते हैं जसने हजारों लोगों की जाने लेनी है इन तूफानों को प्राइड ऑफ बाल्टिमोर समित कई जहाजों के ढूपने के जिमदार बताया है 14 माई 1986 को प्राइड ओफ बाल्टमो डूबधा कहा जाता है कि इन तूफानों के बीच में फसका जहाज और विमान डूब जाते हैं मेथेन हाइडरेट्स एक त्योरी मेथेन हाइडरेट्स को भी समुदरी जहाज और विमानों को गायब होने के लिए जिम्मेदार मानती है माना जाता है कि शेदर में मेथेन हाइडरेट की बहुलता है प्रित्वी के धरातल के नीचे जब अचानक भूसकलन होता है तो गैस का बुलबुला निकलता है जिससे पानी का घरत नाट के तौर पर कम हो जाता है पानी का घरत अतना कम हो जाता है कि जहाज अचानक डूब जाता है इसके अलावा ये गैस विमानों के भी टुक्ड़े टुक्ड़े करने की शम्ता रखती है बर्मूडा ट्राइंगल के उपर आस्मान में खूब तेज हवाओं के साथ बिजली कड़कती है जिसमें इलेक्ट्रो मैगनेटिक फील्ड बनता है इस इलेक्ट्रो मैगनेटिक फील्ड की वज़े से इलेक्ट्रोनिक फॉक बन जाता है जिससे बीच जब कोई समुदरी जहाज ये विमान आता है तो उसका उकरन काम करना बंद कर देता है इंसान की गलती आस्ट्रेलिया के एक वेगनेट डॉक्टर काल यहां घटनाओ के लिए इनसान के खुद की गलती को मानते है इसी तरह उनके जैसे कुछ और लोग भी है जो मानवे तुर्टी को जिम्मेदार मानते है उन लोगों का कहना है कि चारक दर के सही से पशिशक नई होने पर इस तरह का खाथसा होता है एक नई थियोरी हेग्जागोनल यानि कि छे किनारों वाला बादलों को यहां दुरगटना के लिए जिम्मेदार माना गया है इसके मताबिक बर्मूटर ट्राइंगल के आस्मान में हेग्जागोनल बादल बनते हैं और इसके साथ 170 मील पती घंटे की रफ़तार से चलने वाली हवाए बहती है इन हवाओं के कारण 45 फीट की उंचाए तक लेएग्जागोनल बादल बनते हैं